नंदनवन पुलिस थाने अंतर्गत तेरह हजार की साइकिल चोरी की घटना सामने आई है। पुलिस ने सी सी टी वी फुटेज के आधार पर एक आरोपी को हिरासत में लेकर चोरी हुई साइकिल जब्त की है। ऐसी जानकारी वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक मुख्तार शेख द्वारा दी गई है। शहर के नंदनवन पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले सीमेंट रोड स्थित जानकी अपार्टमेंट में साइकिल चोरी होने की वारदात सामने आई है, जिसकी कुल कीमत तेरह हजार रुपए बताई जा रही है। फिरियादी ने अपनी साइकिल अपार्टमेंट के नीचे पार्क की थी और फिरियादी साइकिल लेने अपार्टमेंट के पार्किंग में न दिखने से फिरियादी ने पुलिस में शिकायत दर्ज की। पुलिस ने सी सी टी वी फुटेज के आधार पर जांच कर एक आरोपी को गिरफ्तार किया है।
मैं मुख्तार शेख, वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक, नंदनवन पुलिस स्टेशन। हमारे यहाँ पे एक नंदनवन जानकी अपार्टमेंट जो सीमेंट रोड पे है, वहाँ पर से एक साइकिल चोरी हुई थी, कॉस्मिक कंपनी की साइकिल, जिसकी कीमत है तेरह हज़ार रुपया। उसमें फिरियादी ने जो हमको फिरियाद दिया है, तो उसके हिसाब से उसने चौदह तारीख को, चौदह अप्रैल को जो गाड़ी, जो साइकिल है, कॉस्मिक कंपनी साइकिल है, उसने उसके बिल्डिंग के नीचे पार्किंग में लगाई थी। और जब पंद्रह तारीख को वो गया देखने के लिए तो वो साइकिल उसको वहाँ पे दिखी नहीं। तो उन्होंने यहाँ वहाँ पर देखकर फिर सोलह तारीख को वो हमारे इधर आए और हमने उनकी एफ I R दाखिल करी। एफ I R दाखिल करने के बाद हमने वहाँ पे सी सी टी वी फुटेज वगैरह चेक किए, सब कुछ किए और टेक्निकल मदद के हिसाब से, टेक्निकल एविडेंस के हिसाब से हमने एक आरोपी को अरेस्ट किया पच्चीस तारीख को और उससे फिर हमने ये साइकिल रिकवर करी और अभी हम उसको जल्दी उसके जो मालिक है लेंडे करके, तो उनको हम वापस देने वाले हैं साइकिल।
साथ ही आरोपी से साइकिल जब्त की है। जल्द ही फिरियादी को यह साइकिल दी जाएगी। ऐसी जानकारी नंदनवन पुलिस के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक मुख्तार शेख द्वारा दी गई है। कैमरा पर्सन माइकल के साथ Kshitija Deshmukh, B C N news, Nagpur.